स्वागत है आपका इस नए सेशन में बॉस सो सीम पी एंड सफम दोनों का अब रिवीजन स्ट्राटेजी तुम लोग के साथ डिसकस करने वाला हूं इस नाव टाइम के अपन लोग अट लीस्ट एक्जाम के पहले दो बार रिवाइस कर ले आप दोनों गूरूप दे रहे होगे या सिंगल सिंगल गूरूप दे रहे होगे प्लस यह जो पीडिएफ है जो मैंने आप लोगों के लिए बनाया है बहुत सोच समझ के यह वर्काउट किया है वहाँ पे आप लोग डाउनलोड कर लीजेगा कुछ जनरल चीजे जो आपको याद रखनी है ठीक है जाकिर खान का मैं एक कॉंसर्ट भी सुन रहा था नॉट कॉंसर्ट बट उसका इक इंस्टाग्राम का एक रील था जाकिर खान अपना अरे भाई सक्त लॉंडा तो मैं कल मेरे लेक्चर में भी यही चीज लाइफ बैच में डिसकास कर रहा था इसा है कि अभी लाइफ में जब सुबह उठते हो ना तो अपने आपको डिसकमफर्ट में पुश कर दो ताकि आगे जिंदगी भर आपको कमफर्ट रहे या फिर अगर आप कमफर्ट जोन में चले गए ना तो जिंदगी अपने को पुश करे डिसकमफर्ट पे अपन चले जाए और कोई और पुश करे डिसकमफर्ट पे उससे तो अच्छा है ना खुझ से अपने आपको discomfort दे दे थोड़ा in terms of studies, in terms of efforts, everything, शायद मेरे लिए एक extra lecture लेना, थोड़ा discomfort होगा, बट रात को चैन की नीद आएगी, शायद आपके लिए तो दो घंटे extra पढ़ाई कर लेना, एक discomfort होगा, बट रात को अच्छी नीद आएगी, और वो नहीं करोगे, then in that case, अगर आप comfort zone में आगे, you all know what can happen to either of us, so things to do, यहाँ पे, सबसे important है कि आप लोगों का planning बहुत अच्छा होना चाहिए, so everyday ensure that रात को सोने से पहले, next day क्या करना है न, वो plan आप लोगों का ready हो, मैंने बहुत बाहर सुनना है, student से, sir क्या पढ़ू, सोच रहो, अरे, ऐसे क कैसे हो सकता है, आपका everyday का to do list ready होना चाहिए, और उस to do list को tick मानने में मजा ही कुछ और होगा, ठीक है, तो say for example, मैं अगर SCMP, SFM का बात करता हूँ, तो यहाँ पे देखो, मैंने लिखा भी है, take two subjects together, right, तो अगर मैं SCMP का बात करता हूँ, आपने सोचाए कि बहुत चलो, modern business environment है, कोई chapter है, उसका मैं उसके अंदर और detailing में लिख लो, कि मैं उसका ये 3-4 concept, cost of quality करने वाला हूँ, फिर बाद मैं उसमें business excellence model करने वाला हूँ, theory of constraint करने वाला हूँ, इसके मैं 4 पात सम करूँगा, इसका theory करूँगा, और जैसे ही वो हो जाए आपका, give a tick mark, तो वो जो ए एक ये और चीज clarity रखना, कि आप लोगों का backlog जादा बढ़ते ना जाए, because अगर वो backlog बढ़ते गया ना, फिर बाद में वो motivation का level कम होते जाता है, इसके लिए plan ready होना चाहिए next day का, तो मतलब आज रात को सोने से पहले लिख लो, कि ये मेरे को कल के दिन पे करना है, realistic रखन है, वो सब भी decided हो, कि say for example, भाइच 6 वजे उठना है अपने को, तो 6 a.m. you should get up, say 6.30 you should start, 10.30 तक मेरे को ये सारी चीज़े complete करनी है, and I will not use my mobile, फिर सीधा 10.30 को mobile लेंगे, 10.30 to 11, whatever, और कुछ काम करना है कर लिया, फिर वापस 11 to 2, a continuous schedule set किया है, mobile side पे रख दिया, that's how your planning should be, and then you have to ensure, कि आप इसको push कर रहे हो, अपने आपको, to get that done, हो सकता है, इस बीच में आप लोग के कुछ lectures चल रहे हो, हो सकता है, इस बीच में कुछ live batches चल रहे हो, या Google Drive recordings, whatever, division, lectures, आप कुछ देखने वाले हो, तो वो भी उसमें schedule में डाल जो, once that is done, टिक, उसके बाद में डाल master begins, तो वो मत होने दो, दो चीज, plan ready होना चाहिए, plan पे टिक माक होते रहना चाहिए, मैंने ही बोल रहो हो के plan 100% आप execute करीद होगे, बट अगर 80-90% भी हो गया, then in that case, we have won a majority battle, दूसरा, backlog बढ़ने नहीं देना है, दो subject को साथ में रखो, this was at least my strategy, और मैं जितने rankers से सुनता उनका भी यह एक चीज मैंने सुना है, कि वो लोग दो subject साथ में लेके जाते थे, या फिर first attempt भी जो clear हुआ है, जो clear कर रहा है, वो दो subject साथ में लेके जलता था, अगर आपका एक ही group है, तो say for example, आप SCMP, IDT को कर सकते हो साथ में, elective and DT को आप साथ में ले सकते हो, group 1 में अ पूर सारे test, chapter wise, specially for SCMP, SFM, please इसका benefit ले लेना, मेरे telegram channel पे, और मेरे description box पे, मैं Google Drive link share कर रहा हूँ, जहां पे आपको test के सारे details मिलेंगे, please click on that, fill up the form, and we'll send you all the details, trust me, सबसे बड़ा difference, वो जो game changer होता है, अगर आप 180s, 190s वाले हो, या 380s, 390s वाले हो, या 370s वाले हो, then in that case, 20-30 marks का जो difference है न, वो यहां पे ही game बजलता है, बस यह अगर अगर आपने manage कर लिया, then in that case, यह अपने आपको थोड़ा push करके, इधर discipline दिखा दिया न, हो जाएगा, use Kaizen approach, Kaizen क्या बोलता है, step by step, छोटा छोटा step लो, मत सोचो बढ़ा, आरे, पूरा एक SCMP cover करने का है नहीं, अराम से, step by step लो, और यह step by step approach के लिए, मैं यहां पे आप लोगो के पास यह चीज़ आया हो, यह Kaizen costing का मेरा part 1, part 1 करूंगा, बस, मेरे यह लिए SCMP खाली part 1 है, हो गया वो, मेरे लिए SCMP मेरे लिए SCMP खाली part 2 है, मेरे लिए SCMP खाली part 3 है, that's how your approach should be, यह part में मैं भी discuss करता हूँ, in case of SCMP अगर मैं बोलता हूँ, theory के revision lectures है मेरे, practical के revision lectures है, chai with costing है, please उसको regularly सुनते रहो, and थोड़ा उस सब का writing practice करते रहो, यह PDF share कर रहो, टेलिग्याम चैनल पे आपको खाली किसी भी जो भी चाहिए आपको, उस खाली Q1 पे आप click करोगे ना, तो QR open हो जाएगा and उससे फिर आपको जो चाहिए आप देख सकते हो, practical question का भी मैंने revision series बनाए है guys, so please listen to it, practical question जो most important है exam के लिए, वो भी आपके सारे cover हो जाएंगे, ठीक है, including standard costing, decision making, all the chapters, chai with costing, quick quick, 10-10 minute में पूरा concept, 10 minute में पूरा concept हो गया, that's what we want, अब इसमें important होता है कि आप keywords को याद रखो तो point यही है, जितना आप writing practice रखोगे, test के through, जितना आप ये lectures को बार-बार सुनोगे, वो keywords आपके दिमाग में set होते जाएंगे, exam में वो लिख कर आओ, I am sure you will crack it this time, both groups है, magic book यूज करना, sufficient होगा आप लोगों के लिए, and time saving भी होगा, अब मैं जो आप लोगो बता रहा था कि बहुत, parts में divide करो, तो देखो, बाई, दो revision 15 दिन, तो मैंने आपको यहाँ पे, अगर आप देखोगे मेरा, thumbnail तो मैंने लिखा है, पर 15 दिन में आप लोगो complete करना है, so this is what I meant, ये देखो, first revision 9 days, second revision 6 days, कैसे होगा 9 days में revision, part 1, 3 days, part 2, 3 days, part 3, 3 days, logically मैंने set किया है, definitely achievable है, so part 1, SCMP, perform, और और ये sequence में करना है, मतला आप कई बाद students पूछते भी है, sir, क्या sequence में जाओ, ये first chapter, ये second chapter, third chapter, fourth chapter, fifth chapter, ये ही sequence में आपको जाना है, ठीक है, performance measurement and evaluation, transfer pricing, budgetary control, ये एक part 1 है, guaranteed इसमें से 30 to 35 marks आए गए आएगा, minimum, फिर बाद में यहां से around 35 to 40 marks आए गए आएगा, फ हर chapter का तुमारे को revision available है, तो क्यों अपने को छोड़ना है, कोई भी chapter को option में, दो गंटा भी अगर बरावर से सुन लिया, और तुम लोग तो speed पे सुनते हो, तो definitely 2-3 बार तो हर chapter किया जा सकता है, तोड़ा logically उसको set कर लो, तोड़ा सा extra effort डालके, नींद कम करके, कर लो हर ए आपको सब्सक्राइब करना है, मुझे चल, तीन दिन का time है, हो जाएगा, तोड़ा mind भी अपना, एक, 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 लाइट फिल करेगा, it will also be positive that चल, तीन chapter तो कर सकते है, तीन chapter तो कर सकते है, चार chapter तो कर सकते, क्या बलता है public, तो ये 9 plus 6 का strategy, please use करो, and this will ensure that yes, म आपने test बराबर से लिख दिये, ये parts के, बता रहा हूं है, फिर बाद में, then there is no looking back, आपको कोई भी pass होने से नहीं रोग सकता है, ये मेरा guarantee है, next, SFM का, same way, part में divide कर दे है, ये mutual fund, portfolio, valuation of security, guaranteed, 40 मांग देके जाएगा, Forex derivatives, IFM, IRM, guaranteed, 40-50 मांग देके जाएगा, और ये बार तो May 23 में, कैसे theory ने, लोगों को, you know, fail होने से बचा, SFM में, उसका एक वीडियो आ रहा है, आज या कल में, stay tuned, stay subscribe, आप लोगों के लिए वो एक eye opener होगा, कि कैसे difficult paper में, एक theory, कितना काम के लिए होता है, same way, यहाँ पे भी, again, कितना, boss, 9 days, 6 days, 15 days है मेरे पास, ये 15 दिन में, प में रख लो, get it done and dusted, plan के साथ, execute करो, यह साथ points, आपको regularly follow करना है, technically, and I'm sure, we are on the right track, बाकी, जैसा मैंने बुला, अगर आपको, writing practice के साथ, थोड़ा test देने का, कभी भी मनो, the Google form is ready, just fill it up, and you'll get all the customization, that you want, exactly, जो आपको चाहे, वो, उसी साब से काम हो जाएगा, but, पीछे माता अब, सोचा है, एक last time, four months, institute ने result, जल्दी निकाला है, positive है अपने लिए, in case आप clear नहीं हो पाहे, and अगर आपका first attempt है, तो उसको last attempt कर दो, by following this, we all of us know, that how difficult it is, to give it, again, वापस से वही books कोलना है, and it's not easy, right, so, चलो भई, effort तो देना ही है, महनत तो करनी है, इसी में कर लेते हैं, चार महिना है, कर लेंगे, जान जोग देंगे, क्या बोलता है, public, चलो, so, please share your thoughts in the comment, इस साथ में से कौन सा point आपको लगता है, जो आप सबसे जादा crucial use करने वाले है, definitely share it in the comment, and then I'll be happy to read it, ठीक है, दो comments, जो आपको लगता है, यार सर, ये तो मुझे करना ही है, या ये, मैं use करता हूँ, regularly या करना चाहता हूँ, ठीक है, बाकी और भी बहुत सारी चीजों के साथ, आप लोग के साथ, मिलते रहूंगा, मैं, SFM के revision lectures, coming very very soon, and उससे भी related, जो formula sheets है, वो बहुत जल्द, telegram channel पे share करने वाला हूँ, बहुत सारी चीजे, आप लोग के साथ, आने वाली है, स्टे ट्यून, स्टे सब्सक्राइब, आस्तला विस्ता करके दिखाएंगे, टेक केर,